जय हिंद साथियों, welcome to crazy GK trick. दोस्तों दो दिसंबर के सबसे पहले इंपॉर्टेंट current affairs को आइए देखते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में हाल ही में शुरू हुआ है? In which state Hornbill festival has started? Important question है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों हॉर्नबिल जो महोत्सव है अभी हाल ही में नागालैंड राज्य में शुरू हुआ। कहां पर? नागालैंड राज्य में इसकी शुरुआत हुई है एक दिसंबर दो हज़ार बाईस को। कहां पर? नागा हेरिटेज विलेज किसामा में ये शुरू हुआ है। कौन सा एडिशन है इसका? तेईसवां एडिशन हाल ही में शुरू हुआ है। यदि आपसे पूछा जाए कि हॉर्नबिल फेस्टिवल में कौन से मुख्य अतिथि प्रेजेंट थे, तो भारत के उपराष्ट्रपति, इनका नाम है जगदीप धनखड़। भारत के किस नंबर के उपराष्ट्रपति हैं? तो फोर्टीन्थ नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। ये उद्घाटन समारोह में उपस्थित थे। देखिए नागालैंड के गवर्नर कौन है, इनका नाम आप याद रखिएगा जगदीश मुखी है। और मुख्य मेजबान थे मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो, ये भी यहाँ पर मेजबान थे। तो इन दोनों नामों को आप याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। साथियों ये महोत्सव कब तक चलेगा? तो ये महोत्सव दस दिसंबर तक चलेगा। नागालैंड जो राज्य दिवस है कब मनाया जाता है? एक दिसंबर दो हज़ार बाईस को नागालैंड राज्य दिवस मनाया गया। मैं आपको बता दूं जो हॉर्नबिल महोत्सव है हर साल कब मनाया जाता है, तो दिसंबर का जो सबसे पहला वीक होता है तब नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल महोत्सव। और इसे फेस्टिवल्स का फेस्टिवल कहा जाता है। देश का सबसे बड़ा इंडिजीनियस फेस्टिवल है ये। देखिए यहाँ पे नागालैंड की लोकेशन को देख लीजिए आप, तो ये है नागालैंड की लोकेशन। ऊपर आपको कौन सा राज्य देखने को मिलेगा? अरुणाचल प्रदेश। नीचे आपको मणिपुर देखने को मिलेगा, इधर आपको म्यांमार देश देखने को मिलेगा और इधर है असम। इस प्रकार से नागालैंड की जो बाउंड्री है वो घिरी हुई है। दोस्तों ये जो हॉर्नबिल महोत्सव है आखिर किसकी याद पे मनाया जाता है, क्यों नाम रखा गया हॉर्नबिल? तो देखिए जो महोत्सव है यहाँ पर हॉर्नबिल पक्षी है उसके नाम पर रखा गया है। और दोस्तों ये जो हॉर्नबिल पक्षी है ये बहुत ज्यादा पूजनीय होते हैं नागाओं के लिए, इस वजह से ये महोत्सव मनाया जाता है। दोस्तों यहाँ पे हमने फेस्टिवल्स की बात की है, तो दो हज़ार बाईस में जितने इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स आयोजित किए गए हैं आइए उस पर पूरा ध्यान से रिवीजन करते हैं, क्योंकि यहाँ से एक नंबर तो आपका पक्का है। तो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में हुआ है, अभी हाल ही में आयोजित हुआ है। संगाई उत्सव मणिपुर में, वार्षिक युवा महोत्सव सोनजल श्रीनगर में, काडालेकाई परिशे जो कि मूंगफली महोत्सव है कर्नाटक में। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कहाँ पर हो रहा है? हरियाणा में। वैक्सीन इंजेक्शनिंग होप ये न्यू दिल्ली में। बांग्ला फेस्टिवल कहाँ पर? मेघालय में। ये सब मैंने आपको पढ़ाया था। और फोर्टी फर्स्ट भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला न्यू दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित किया गया। अमूर फाल्कन फेस्टिवल मणिपुर में। और आखिरी है वलोंग मेला अरुणाचल प्रदेश में। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, आपको इसका पीडीएफ हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। दोस्तों आज मैं ट्रैवलिंग कर रहा था, इस वजह से थोड़ा सेशन लेट हुआ, बट आप सभी को पता है चाहे कुछ भी हो, आपके राजा सर आप तक वीडियो आपको पहुंचा के रहेंगे, क्योंकि आप इसका इंतजार करते हैं। और बहुत बड़ी बात है दोस्तों, मुझे कहना चाहिए क्योंकि ऐसा हुआ है एसएससी में। दोस्तों एसएससी में कल का मैं एनालिसिस कर रहा था, हूबहू current affairs, हूबहू स्टैटिक जीके का पिटारा पूछ लिया गया। मैं बहुत खुश था कि हम जो दे रहे हैं आपको, आप तक पहुंचा रहे हैं, वो एकदम सही निकल रहा है। एसएससी के एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आए हैं, आप मैच करिएगा। बहुत सारे बच्चों ने जो पेपर दिया है। आप दोस्तों आपके जो कमेंट्स हैं मैं रिप्लाई करूंगा। अगर आपको कमेंट आता है Raja Gupta, Raja Gupta current affair लिख करके आएगा, तो यहां पर आप इस आईडी से आपको मैं आपको रिप्लाई करूंगा। आपके कोई भी डाउट आते हैं तो मैं यहां पर सॉल्व भी करूंगा। दोस्तों आप पढ़ रहे हैं दो दिसंबर के दो हज़ार बाईस के इंपॉर्टेंट current affairs में। मैं हूं आप सभी का राजा गुप्ता। भारत के सब एग्जाम्स के लिए current affairs मैं यहाँ पर कवर करता हूं। यह है current affairs की ब्रह्मास्त्र क्लास। दोस्तों इसकी जो विशेष बात है क्लास की कि सबसे आखिरी में आपको मिलता है स्टैटिक जीके का पिटारा, जब current affairs खत्म हो जाता है, और current affairs का डेली टेस्ट होता है, पच्चीस से तीस मिनट की क्लास है। यह है current affairs की ब्रह्मास्त्र क्लास। दोस्तों परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। परिंदों की परिंदों को मिलेगी मंजिल यकीनन, ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं। वो लोग खामोश रहते हैं अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। इसलिए खामोश रहिए, खामोश रह करके काम करिए, सब कुछ मिलने वाला है। आइए देखते हैं question number two, very very important. Bharat में मातृ मृत्यु दर जो मैटरनल मॉर्टिलिटी रेट है दो हज़ार अठारह बीस में कितनी हो गई है? भारत ने बहुत अच्छी अचीवमेंट अचीव की है। भारत ने मैटरनल मॉर्टिलिटी रेट को सत्तानवे ले आ दिया है। बहुत ज्यादा पहले थी, अब सत्तानवे पहुंच गई है मातृ मृत्यु दर। मैं समझाता हूं क्या होता है मातृ मृत्यु दर। तो दोस्तों पहले इस रिपोर्ट को जो है किसने जारी किया ये जानते हैं। तो भारत के रजिस्ट्रार जनरल हैं। अभी देखिए भारत के प्रेजेंट में रजिस्ट्रार जनरल हैं विवेक जोशी जी। क्या नाम है इनका? विवेक जोशी जी इनका नाम है।
तो भारत के रजिस्ट्रार जनरल के द्वारा रिपोर्ट पेश की गई। प्रति लाख में, याद रखिएगा वन लाख में जीवित जन्मों में मैटरनल मोर्टेलिटी रेट जो है दो हज़ार चौदह सोलह में एक सौ तीस था, भारत ने सत्तानवे कर दिया है। हालांकि भारत का लक्ष्य सत्तर से भी कम लाना दो हज़ार तीस तक, और हम अचीव करेंगे। यानी एक लाख जो बच्चे पैदा होते हैं उसमें बहुत सारे माताएं जो हैं अपनी जान गंवा देती हैं ड्यूरिंग the delivery, है ना। एक्सट्रीम पेन होता है हमारी माताओं को, और ये हेल्थ फैसिलिटीज भारत धीरे धीरे इंप्रूव कर रहा है, बहुत सारे सपोर्ट सिस्टम दे रहा है, इस वजह से रिडक्शन देखने को मिल रहा है। पहले एक सौ तीस था, फिर एक सौ बाईस हुआ, एक सौ तेरह हुआ, एक सौ तीन हुआ, अब हम सत्तानवे तक पहुंच चुके हैं। तो भारत का लक्ष्य जो है मैंने आपको बताया, राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति लक्ष्य को पूरा कर लिया है, सौ से कम पहले करना था, अब दो हज़ार तीस तक हमारा लक्ष्य है प्रति लाख जीवित जन्मों पर सत्तर से कम हमें करना है, ये हमारा टारगेट है। दोस्तों कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर एम एम आर सबसे मैक्सिमम है? And this state is Assam, this state is Assam. Assam में एक सौ पचानवे है, सेकंड नंबर पे एम पी आता है एक सौ तिहत्तर और थर्ड नंबर पे यू पी आता है। सबसे कम एम एम आर किसका है? तो that is Kerala. Kerala अपने स्वास्थ्य हेल्थ फैसिलिटीज अवेयरनेस के लिए जाना जाता है, वहां पर एम एम आर केवल उन्नीस है। उसके बाद महाराष्ट्र है तैंतीस और तेलंगाना तैंतालीस है। दोस्तों जिन राज्यों ने एस डी जी यानी सतत विकास लक्ष्य हासिल कर लिया है वो केरल है, महाराष्ट्र है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है। इन सभी राज्यों ने अपने टारगेट्स को पूरे किए हैं। दोस्तों यहाँ पर तीस नवंबर का रिजल्ट हमारे पास है daily current affairs क्विज का, और पहले रैंक मारी है लोकेश मीना ने, और second Rahul Singh, third Ajay Gautam, fourth Himanshu और फिफ्थ हिमांशु डोभाल। ये आपकी रैंक है दोस्तों, और यहाँ पर आपकी पॉइंट दिख रहे हैं। ये जो क्विज होता है डेली, हमारे टेस्ट जो होते हैं वो होता है क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन पर होता है, सी जी टी एप्लीकेशन को आप जाएंगे गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे, लिंक भी दिया गया है, वहां पर होता है क्विज, वहां पर हम क्विज कराते हैं, आपकी रैंक पता चलती है कि आप कितने लेवल पर हैं। बहुत सारे लोगों को बहुत अच्छा लग रहा होगा कि डेली क्विज भी मिलता है और वहीं से आप डेली पी डी एफ भी डाउनलोड कर लो, वहीं से आप डेली वीडियो भी देख लो, सब कुछ है सी जी टी एप्लीकेशन पर। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। हाल ही में सेबी ने किसे बी एस ई का एम डी एंड सी ई ओ नियुक्त किया है? तो सेबी ने बी एस ई का जो एम डी एंड सी ई ओ बनाया है वो है सुंदर रमन राममूर्ति। किसको बनाया है? सुंदर रमन राममूर्ति। देखिए सेबी के प्रेजेंट में अध्यक्ष हैं माधवी पुरी बूच, ठीक है। सेबी का काम क्या होता है कि भारत में जितने भी जो इन्वेस्टर्स हैं उनके राइट्स को बचाना है ना, उनके साथ धोखाधड़ी ना हो, सेबी ये सब रेगुलेट करता है।
अब देखिए यहां पर हम बात कर रहे हैं राममूर्ति की, तो ये आप देख पा रहे हैं ये है राममूर्ति जी। प्रेजेंट में ये बैंक ऑफ अमेरिका में चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं, ठीक है। और आशीष कुमार चौहान इनके पहले थे और इनके बाद सुंदर रमन राममूर्ति बने बीएसई के एम डी एंड सी ई ओ। देखिए यहाँ पे बात आ रही साथियों बीएसई की। बीएसई को हम बोलते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जिसकी स्थापना कब हुई है? अठारह सौ पचहत्तर में हुई है। The native share and stock brokers association के रूप में पहले इसकी स्थापना हुई थी, अब इसका नाम बदल दिया गया है। दोस्तों एशिया में स्थापित होने वाला सबसे पहला स्टॉक एक्सचेंज था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है, याद रखिएगा। दोस्तों यहाँ पर नियुक्तियों की बात करेंगे, रिवाइज करेंगे, हाल ही में जितनी भी इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हुई हैं उसे रिवाइज करने वाले हैं। हाल ही में यू पी एस सी की सदस्य बनी है प्रीति सूदन। हाल ही में जर्मनी जर्मनी में राजनीतिक दल के राज्य प्रेसिडियम में गुरदीप रंधावा चुने गए हैं। भारतीय ओलंपिक संघ की सबसे पहली महिला निर्विरोध अध्यक्ष बनी है पी टी उषा, भारत की उड़न परी। देखिए हाल ही में दीपा मलिक जो है निक्षय पहल का एम्बेसडर बनाया गया। निक्षय पहल जो है टी बी को खत्म करने का पहल है ना, ठीक है, दो हज़ार पच्चीस तक भारत टी बी को खत्म करेगा। अरमन गबरू के ब्रांड एम्बेसडर हैं हमारे स्काई सूर्य कुमार यादव, ये टी ट्वेंटी में सबसे पहले रैंक पर बल्लेबाज हैं। हाल ही में अरुण कुमार गोयल को बनाया गया है चुनाव आयुक्त। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और पी डी एफ भी आपको मिल जाएगी, क्योंकि पच्चीस मिनट में मैं लगभग दो सौ से तीन सौ जानकारी देता हूं, इसलिए मेरी रफ्तार भी बराबर होती है। चलिए, हाल ही में फोर्ब्स की अमीरों की सूची में सबसे पहला स्थान किसका है? तो अभी देखिए अमीरों के नाम पर बात करें तो सबसे पहला नाम आता है गौतम अडानी का, ठीक है, दुनिया में दूसरे नंबर तक पहुंच चुके गौतम अडानी। ये एक फोर्ब्स की जो सूची है, अमीरों की सूची है, उसमें पहले स्थान पर गौतम अडानी है भारत में। तो देखिए भारत के सौ सबसे अमीर लोगों में सबसे पहला नाम आता है गौतम अडानी का, इसके बाद आता है नाम मुकेश अंबानी का। दोस्तों अगर फीमेल कैटेगरी की बात करें तो सावित्री जिंदल टॉप टेन अमीरों की सूची में शामिल हैं और एकमात्र इसमें महिला जो है वो है सावित्री जिंदल। याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, ऐसे रिसेंट में प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए, बी एस एफ का अट्ठावन नंबर का स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बोलते हैं बी एस एफ को। तो बी एस एफ का अंठावनवां स्थापना दिवस हाल ही में एक दिसंबर को मनाया गया है। सत्रह नवंबर को मैंने आपको बताया था राष्ट्रीय मिर्गी दिवस, नेशनल एपिलेप्सी डे मनाया जाता है। छब्बीस नवंबर को बताया था नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाया जाता है। बीस नवंबर को बताया था वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है। रिवाइज करा रहा हूं।
ठीक है, तो एक दिसंबर को बी एस एफ का अट्ठावन स्थापना दिवस मनाया गया है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि बी एस एफ की स्थापना कब हुई है, तो आप बताइए बी एस एफ की स्थापना एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को हुई। बी एस एफ का काम क्या होता है? तो बी एस एफ जो है जम्मू और जो पाकिस्तान का है एरिया है, उससे भारत की जो अंतरराष्ट्रीय सीमा लगी हुई है एक सौ बानवे किलोमीटर पर ये तैनात है। भारतीय सेना के साथ नियंत्रण रेखा पर एक कार्य करता है। बी एस एफ भारत पाक अंतरराष्ट्रीय सीमा, भारत बांग्लादेश अंतरराष्ट्रीय सीमा और जो नियंत्रण रेखा है वहां पर ये तैनात है और विश्व का सबसे बड़ा सीमा सुरक्षा बल है border security force. B S F के प्रेजेंट में महानिदेशक पूछे जा सकते हैं आपसे, तो ये है पंकज कुमार सिंह। क्या नाम है इनका? पंकज कुमार सिंह। दोस्तों दो हज़ार बाईस की महत्वपूर्ण नियुक्तियों की बात करेंगे आज की हमारी नॉलेज की फैक्ट्री में। हाल ही में देश के पचासवें सी जे आई बने, इनका नाम है डी वाई चंद्रचूड़। इनके पिताजी का नाम था, क्या नाम था इनके पिताजी का? कमेंट बॉक्स में बताइए। सबसे लंबे समय तक के लिए वो बने थे देश के सी जे आई, क्या आपको याद है? कमेंट बॉक्स में बताइए। इनके पहले उनचास नंबर के जो सी जे आई थे वो थे उदय उमेश ललित, यू यू ललित। हाल ही में देश के नए अटॉर्नी जनरल बने, महाधिवक्ता बने हैं। आर्टिकल नंबर छिहत्तर में अटॉर्नी जनरल के पद के बारे में बताया गया है। आर वेंकट रमणी सोलहवें नंबर के हैं। हाल ही में इसरो के आदित्य एल वन मिशन के प्रधान वैज्ञानिक बने हैं डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यम। संजीव मल्होत्रा राजस्व सचिव बनाए गए हैं, रेवेन्यू सेक्रेटरी। भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन के चेयरमैन हैं प्रदीप सिंह खरोला। संदीप कुमार गुप्ता को गेल इंडिया का चेयरमैन बनाया गया है। भारतीय निर्वाचन आयोग के उप चुनाव आयुक्त अजय भादु भी हैं। और अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन संगठन के अध्यक्ष बनाए गए शेफाली जुनेजा। दोस्तों एक एक प्रश्न आ रहा है, मैं कह रहा हूं ना, आप जाकर देखना, एक एक प्रश्न आ रहा है आपकी क्लास से। चलिए, जियांग ज़ेमिन किस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो जियांग ज़ेमिन जो हैं ये चीन के राष्ट्रपति हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ है, पूछा जा सकता है। तो पूर्व चीनी राष्ट्रपति जियांग जियांग ज़ेमिन छियानवे इयर्स की उम्र में ल्यूकीमिया के कारण शंघाई में निधन हुआ है। ल्यूकीमिया एक ब्लड कैंसर होता है और जब हमारे शरीर में डब्ल्यू बी सी की मात्रा बढ़ जाती है तो हमें ल्यूकेमिया हो जाता है। नाइनटीन नाइंटी थ्री से लेकर दो हज़ार तीन तक ये चीन के प्रेसिडेंट रहे हैं। दोस्तों इन्हीं के लीडरशिप में नाइनटीन नाइंटी सेवन में हांगकांग को चीन को शांतिपूर्ण सौंप दिया गया और चीन डब्ल्यू टी ओ में एंटर हुआ, जिसकी वजह से चीन ने अपनी इकोनॉमी के क्षेत्र में बहुत ज्यादा प्रोग्रेस की है।
हाल ही में हुए जो निधन है इसे भी रिवाइज करते हैं। तो सबसे पहला है विक्रम गोखले, तो ये बॉलीवुड अभिनेता थे, अब हमारे बीच में नहीं रहे। रसना, जिस आपका जो पूरा बचपन बीता होगा, तो रसना के संस्थापक थे अरीस पिरोज शाह खम्बाटा, इनका हाल ही में निधन हुआ है। पूर्व भारतीय फुटबॉल कप्तान बाबू मणि का निधन हुआ है। मशहूर पंजाबी एक्ट्रेस दलजीत कौर का निधन हो चुका है। अब्बास मुंतसिर, इनका संबंध भारत के बास्केटबॉल से था। कृष्णा गारू तेलुगु फिल्म सुपरस्टार थे। आर एल कश्यप की बात करें तो प्रसिद्ध मैथमेटिशियन थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, आप मेरे साथ सारे पॉइंट्स नोट भी करते चल सकते हैं और आपको इसका पी डी एफ मिल भी जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत और किस देश के बीच में आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता उनतीस दिसंबर से लागू होगा? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये व्यापार समझौता लागू होगा उनतीस दिसंबर से। दोस्तों इससे क्या होगा कि दोनों देश के बीच में जो शुल्क लगता है, बहुत सारे जो टैक्सेस लगते हैं, दोनों देश आपस में व्यापार को बढ़ाने के लिए टैक्सेस को कम करेंगे। ठीक है, दो अप्रैल दो हज़ार बाईस को व्यापार समझौते के लिए सिग्नेचर किए गए थे और उनतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को इसे लागू कर दिया गया है। नेक्स्ट, पुरुषों के फुटबॉल विश्व कप में पहली महिला रेफरी कौन बनी है? तो पुरुषों के फुटबॉल विश्व कप में पहली महिला रेफरी बनी है स्टेफनी फ्रापार्ट। क्या नाम है इनका? स्टेफनी फ्रापार्ट। आप सभी को पता है कि कतर में फीफा विश्व कप हो रहा है और उसी दौरान पहली महिला रेफरी देखी गई स्टेफनी फ्रापार्ट। दोस्तों फ्रांस की हैं, किस देश की हैं ये? फ्रांस की है स्टेफनी फ्रापार्ट। पुरुषों के विश्व कप मैच में रेफरी बनने वाली पहली महिला है। दोस्तों इसके पिछला जो चैंपियन था फीफा का वो फ्रांसी है, ये भी आप याद रखना। स्टेफनी फ्रापार्ट एक दिसंबर दो हज़ार बाईस को कतर के अल बयात स्टेडियम में कोस्टा रिका और जर्मनी के बीच में मैच हुआ, तब ये रेफरी हुई थी एक दिसंबर को। दोस्तों फीफा पुरुष विश्व कप जो हो रहा है, आइए उसका एक बार पूरा रिवीजन करते हैं। आयोजन कतर में हो रहा है, बीस नवंबर से शुरू हुआ, अठारह दिसंबर तक चलेगा। दोस्तों वर्ल्ड कप में इसमें बत्तीस टीमें भाग ले रही हैं। इसका जो शुभंकर है वो है लाइव फुटबॉल, जो यूज फुटबॉल का जो नाम है ये है अल रेहला। इक्कीसवां फीफा विश्व कप दो हज़ार अठारह रूस में हुआ था और फ्रांस विजेता था। दो हज़ार छब्बीस का कहां पर होगा? कनाडा, अमेरिका और मैक्सिको में होगा। दो हज़ार बाईस का कतर में हो रहा है। पूरा आपको डिटेल्ड एनालिसिस दे रहे हैं।
यू पी की पहली महिला पुलिस कमिश्नर हाल ही में कौन बनी है? तो यू पी की पहली महिला कमिश्नर बनी है लक्ष्मी सिंह। कौन बनी है? लक्ष्मी सिंह। दोस्तों दो हज़ार बैच की I P S officer हैं लक्ष्मी सिंह, पहली महिला पुलिस कमिश्नर बनाई गई हैं। अभी देखिए लक्ष्मी सिंह जो है नोएडा का, कहां पर? नोएडा का पुलिस कमिश्नर का कमान इन्हें दिया गया है आलोक सिंह की जगह। इसके पहले वो लखनऊ रेंज में आई जी के पद पर कार्य कर रही थी। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आगे मैं बढ़ रहा हूं, अगला प्रश्न आप सभी के सामने आएगा। वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया गया? When is World AIDS Day celebrated? तो विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है एक दिसंबर को। ठीक है, इसके बारे में कंप्लीट एनालिसिस देने वाला हूं, पहले और भी डेज को समझ लीजिए। सोलह नवंबर को मनाया जाता है national press day, national press day. तीन नवंबर को वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व डे पहली बार मनाया गया। पांच नवंबर को मनाया गया विश्व सुनामी जागरूकता दिवस, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाया गया। ठीक है, तो ये वर्ल्ड एड्स डे एक दिसंबर को मनाया गया है। दोस्तों थीम याद रखिएगा इक्वलाइज, दो हज़ार बाईस की थीम है इक्वलाइज। नाइनटीन एटी एट में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसे स्टार्ट किया गया। जो एड्स है दोस्तों किस वायरस की वजह से होता है? तो H I V human immuno deficiency virus की वजह से होता है और हर साल लगभग चालीस मिलियन लोगों की मौत हो जाती है एड्स से। एड्स कैसे फैलता है दोस्तों? अगर कोई इन्फेक्टेड एच I V पीड़ित व्यक्ति है और उसका ब्लड चढ़ा दिया जाए, अनप्रोटेक्टेड सेक्स या फिर यूज्ड निडल हो गए, है ना, कब आप यूज्ड जो हम ट्रिमर्स का इस्तेमाल करते हैं, ब्लेड्स का इस्तेमाल करते हैं, तो इन सभी चीज़ों से एड्स फैलता है। खाने साथ खाने और बैठने से एड्स नहीं फैलता जब तक कि जो एड्स वायरस है वो आपके शरीर के अंदर ना पहुंच जाए। इस प्रकार से आपके शरीर में वो पहुंचता है। दोस्तों एड्स के परीक्षण के लिए एलिशा टेस्ट का इस्तेमाल किया जाता है। चलो दो हज़ार बाईस की रसमलाई खिलाता हूं आप सभी को, यानी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सबसे सफल तेज गेंदबाज कौन बने हैं? आंसर दीजिए, James Anderson. Bloomberg's billionaires index के टॉप थ्री में जगह बनाने वाले पहले एशियाई कौन हैं? तो ये हैं गौतम अडानी। अभिजीत सेन का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? तो अभिजीत सेन थे अर्थशास्त्री। मिस दीवा यूनिवर्स दो हज़ार बाईस का खिताब किसने जीता है? तो दिविता राय ने इस खिताब को अपने नाम किया है। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? तीस अगस्त को मनाया जाता है। चलिए दोस्तों अब आपका दस प्रश्नों का टेस्ट हो रहा है, तैयार हो जाइए, बहुत तेजी से दस प्रश्न आने वाले हैं। इक्कीसवां फीफा विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ था? तो इक्कीसवां फीफा विश्व कप अभी देखिए रूस में हुआ था, ये यहाँ पर रूस ऑप्शन में नहीं है, रशिया में हुआ था। हाल ही में विक्रम गोखले का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो विक्रम गोखले अभिनेता थे। दिलीप टिर्की किसके अध्यक्ष बनाए गए हैं? तो दिलीप टिर्की हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। गेल इंडिया के चेयरमैन कौन है? तो गेल इंडिया के चेयरमैन हैं संदीप कुमार गुप्ता। आर वेंकट रमणी किस नंबर के महाधिवक्ता बने हैं? तो आर वेंकट रमणी सोलहवें नंबर के महाधिवक्ता हैं। भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पंद्रह जनवरी को। बी एस एफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स पे उत्तर चलने चाहिए, सबके आंसर आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा, आप बस अपना सजेशन देते रहना। उन्नीस सौ पैंसठ। पंकज कुमार सिंह किसके महानिदेशक है? तो पंकज कुमार जो हैं महानिदेशक बी एस एफ के हैं, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। किस राज्य में सबसे अधिक मातृ मृत्यु दर है? तो सबसे ज्यादा असम राज्य में एम एम आर है। किस राज्य में सबसे कम एम एम आर है? तो केरल में है, मात्र उन्नीस। कितने नंबर आए? दस में दस आए कि नहीं आए बताओ भैया। अब दोस्तों एक दिसंबर के current affairs का यहाँ पर रिवीजन करने वाले हैं, तो ये देखिए आपके पास प्रश्न रहा। अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव का आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव का आयोजन कहां पर किया जाएगा? गोवा में। ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में स्थित है जिसे विश्व विरासत स्थल में शामिल करने की सिफारिश की गई है? तो ग्रेट बैरियर ऑस्ट्रेलिया में है। भारत ने किस देश को सौ मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता प्रदान की है? तो भारत मालदीव को अभी सौ मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता प्रदान कर चुका है। रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस मनाया गया कब? तो तीस नवंबर को मनाया गया। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मंकी पॉक्स का नया नाम क्या कर दिया गया है? तो साथियों डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम एम पॉक्स करा है। कार्बन कैप्चर पर अध्ययन रिपोर्ट को किसने जारी किया है? तो कार्बन कैप्चर पर जो रिपोर्ट है नीति आयोग ने जारी किया है। विस्तारा का एयर इंडिया में जो विलय है कब तक हो जाएगा? दो हज़ार चौबीस तक। केंद्र सरकार के द्वारा चेतना अभियान किसके लिए शुरू किया गया? सेबी ने। तो यहां पर आप बताएं जल्दी से। तो केंद्र सरकार के द्वारा, ये आप गलत, ये हो गया, ये प्रश्न सेबी से आप पढ़िए। सेबी ने अधिग्रहण नियमों की समीक्षा के लिए एक उच्च सम, उच्च स्तरीय समिति का गठन किया। इसके अध्यक्ष कौन है? एस जे वजीफादार। ठीक है, ये ऊपर वाला जो है ये आप हटा दो यहां से। सेबी ने अधिग्रहण नियमों की समीक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया, इसके अध्यक्ष एस जे वजीफादार।
I F F I के तिरेपन एडिशन में I C F T UNESCO Gandhi पदक किस फिल्म को मिला है? तो यह है नरगेसी, ईरान की फिल्म है। भारत का पहला निजी लॉन्च पैड कहां पर स्थापित किया जाएगा? कहां पर? श्रीहरिकोटा में। कहां पर? श्रीहरिकोटा में। तो कैसा लगा दोस्तों आज का सवाल आप सभी के लिए? हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में शुरू हुआ? कमेंट बॉक्स पे बताइए। दोस्तों स्टैटिक जीके का पिटारा खुल गया है, बायोलॉजी के प्रश्नों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, तैयार हो जाइए, बहुत तेजी से अपन निकलने वाले हैं। मुख में स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? तो जो मुख में स्टार्च होता है उसका शर्करा में पाचन टाइलिन के द्वारा होता है। टाइलिन हमारे मुंह में बनता है, हमारे मुंह में बनता है। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का कौन सा पार्ट नहीं है? तो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम का हिस्सा कॉर्निया नहीं है, कॉर्निया आंख का हिस्सा है। शरीर के लिए एंजाइम आवश्यक होते हैं। For our body enzyme is very important. Why? क्यों, क्या करते हैं वो? तो वो जीव रासायनिक क्रियाओं के उत्प्रेरक होते हैं। जो हमारे शरीर में फंक्शन स्टार्ट होते हैं एंजाइम की वजह से होते हैं, है ना, डाइजेशन। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम, जो दूध होता है वो प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम रेनिन है। देखिए जब आप छोटे रहते हैं तब आपके शरीर में रेनिन बहुत ज्यादा डेवलप होता है। जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं तो दूध के पचाने की क्षमता हमारी कम हो जाती है, क्योंकि रेनिन की जो मात्रा है वो कम हो जाती है। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ अवशोषित किए जाते हैं? तो याद रखना हमारी जो स्मॉल इंटेस्टाइन, हमारी जो छोटी आंत है, सारे पोषक तत्व तो वहीं से खींचे जाते हैं। वहां पे विली पाया जाता है, वहां पे वहां पे विली पाया जाता है, छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो खींच लेते हैं। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? हमारे मुंह में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो हमारे मुंह में टाइलिन पाया जाता है। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? तो पेट में जो आप भोजन पचाओगे उसके लिए जरूरी है एंजाइम। लार किसके पचा पचाने में सहायक होता है? जो सलाइवा होता है वो इंपॉर्टेंट होता है स्टार्च को पचाने में। मानव के आमाशय में एक अम्ल उत्पन्न होता है, एक एसिड बनता है जो भोजन को पचाने में सहायक होता है। ये कौन सा एसिड है? तो यह है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। इसका P H value one point two something होता है। मानव शरीर में भोजन का जो रक्त द्वारा अवशोषण कहाँ पर सर्वाधिक होता है? ये तो मैं आपको बता चुका हूँ, छोटी आंत में। प्रोटीन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? Very important question. अगर आपसे पूछे कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ से होता है तो मुंह से होता है, ठीक है। लेकिन प्रोटीन का पाचन जो होता है वो हमारे पेट से होता है, उदर से होता है। पचे हुए भोजन में जो विषैले पदार्थ होते हैं, जो टॉक्सिक कंपोनेंट होते हैं, उसको कौन कौन उसका क्या करता है? अब्जॉर्प्शन करता है। तो पचे हुए भोजन में जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस होते हैं, लीवर, यकृत को बोलते हैं लीवर। पेप्सिन क्या है? पेप्सिन एक प्रकार का, आपने नाम सुना है, तो पेप्सिन is an enzyme.
पाचन क्रिया में प्रोटीन इनमें से किस पदार्थ में बदल जाता है? तो जो प्रोटीन होता है वो किस में कन्वर्ट होता है? ठीक है, तो प्रोटीन कन्वर्ट हो जाता है एमिनो एसिड में। वह कौन सा अंग है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करता है? एंड that is यकृत, वो लीवर है जो ग्लाइकोजन को स्टोर करता है और विटामिन को भी स्टोर करके रखता है। तो कैसा लगा आप सभी को स्टैटिक जीके का पिटारा? साथियों ऐसे ही आप साथ बनाते रहिए। मुझे एक साल हो गया है पढ़ाते हुए। कुछ समय मैं बीमार था, कुछ कार्य में व्यस्त था, इस वजह से मेरा फेस में वीडियो नहीं आ रहा था, लेकिन मैं ही था। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया राजा सर को बुलाओ, मैं ही था। थोड़ी आवाज़ इतनी गड़बड़ आ रही थी, तबीयत खराब थी, इस वजह से। अगर आप कभी कभार बहुत अर्जेंट, आप समझो मुझे लगातार वीडियो देना होता, लगातार। मेरा आपके साथ लॉन्ग लॉन्ग जो डिस्टेंस रिलेशन बन गया है, यानी जीवन भर का, जब तक मेरी सांसें चलेंगी तब तक मैं आपको current affairs पढ़ाऊंगा। मुझे एक साल तो हो ही गया है, मतलब एक साल का कमिटमेंट तो मैंने आपके लिए पूरा कर लिया है। अभी हमारा आपका जो रिलेशन है जिंदगी भर चलना है, जो हमारा आपका जो बंधन है एक गुरु और शिष्य का, वो जीवन भर का है। तो मैं आपकी सेवा में हमेशा तत्पर रहूंगा। बस ऐसे ही आप सपोर्ट करते रहिए। आपने जो प्यार दिया उसके लिए दिल से धन्यवाद। मुझे एक वर्ष हो गया और आप हमेशा सुनते रहे, सजेशन देते रहे और हमारा कारवां बढ़ता रहा। अभी तो ये शुरुआत है, अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आप यहाँ पर देखिए कुछ बैचेस हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन पर लॉन्च किए गए हैं। अगर आप राजा गुप्ता सी जी टी लिखते हैं, आर जी सी जी टी लिखते हैं, तो आपको यहाँ पर भारी डिस्काउंट मिल जाता है। आर जी सी जी टी आप यूज करिएगा। बहुत सारे कोर्सेज हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन में लॉन्च हुए। इसके अलावा M P Patwari special course launch किया है, वहां भी आप आर जी सी जी टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं खुद साइंस पढ़ाता हूँ रूट एप्लीकेशन पर। दोस्तों आप मुझे फॉलो कर सकते हैं कहाँ पर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, हर जगह। और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो don't forget to subscribe and press the bell icon button, है ना। सब्सक्राइब जरूर कर लेना, घंटी वाला बटन दबा लेना ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहे। अब डेली इसी प्रकार से फेस पे वीडियो आएगा आप लोगों के। अब चलने का समय हो गया दोस्तों, फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।